नमस्कार दोस्तो शर्मा जी की रसोई में आपका फीर से एक बार स्वागत है आज मैं मिठाईयों की रानी पान गिलोरी मिठाई लेकर आई हूँ मेरे बेटे की शादी थी बहुत समय के बाद मैं आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ और क्योंकि काफी बीजी सेटुल चल रहा था तो आज हम बनाएंगे खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिश लगती है यह पान मिठाई पान गिलोरी नाम है इस मिठाई का इसके लिए हमने चार टाइप के ड्राइफ रूट ले लिए है आप ड्राइफ रूट आपकी प मार्केट में अक्सर मिठा वाला खोया भी एवेलेबल होता है अगर आपके पास यह ना हो तो आप कंडेंस मिल्क भी ले सकते है तो अब हम पान गिलोरी मिठाई बनाने वाले है इसके लिए हमने यह पान चटनी ली है जो कि बाजार में आसानी से मिल जाती है काफी इसके अंदर पान में डालने वाले सभी सामगरी हम डाल सकते है यह आसमान तारा है जो कि ठंडा ठंडा कूल कूल टेस्ट देता है पान के अंदर वाला और अब हम थोड़ी लोंग ली है हमने आप इसके अंदर इलाइची भी डाल सकते है आपको अगर पसंद हो तो और तो थोड़ा बैतर स्वाद आ जाए एक एक करके बारी बारी करके हम ड्राइफूट को पीस लेंगे लोगडाउन का समय है पान खाना बहुत ही मुश्किल है पान खाने के लिए सभी एवाइट करते हैं तो हमने इस चादी के अंदर पान गिलोरी मिठाई रखी थी बहुत ही जादा टेस्टी हेवी खाना खाने के बाद सभी को थोड़ा पान खाने में बहुत ही मज़ा आता है तो अब ऐसे समय में यहां अगर पान गिलोरी मिठाईों की रानी मिल जाए तो इसका स्वाद ही बहुत निराला होता है पिस्ता भी हमने यह पिस्ता बिल्कुल नमकिन व में करने के बाद अच्छे से यह मिक्स होना चाहिए तो हम इसी प्लेट के अंदर थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसे बिल्कुल मैश कर लेंगे यह मिठाई खाने में बहुत टेस्टी होती है ला जवाब होती है और बहुत कम जगा पर यहां एवेलेबल होती है हम यह जो पा द्राइफ्रूट भी खाना सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है अच्छे से हम यह जो आस्मा तरह हमने इसके अंदर डाला है आप इसके अंदर लोंग इलाइची भी कुट कर डाल सकते है और अब जो हमने यह मीठा वाला मावा लिया है इसे थोड़ा सा गरम करकर अब हम इसके अंदर यह डाल देंगे और इसे अच्छे से मीक्स कर लेंगे इसके अंदर मीठा जो है आप आपकी पसंद से डाल सकते है अगर यहां मीठा आपको कम लगे इस चटनी के अंदर भी काफी मीठास होती है और अब हम यहां चटनी इसके अंदर डाल देंगे थोड़ी डालेंगे फिर टेस्ट करकर देखेंगे बिलकुल फ्लेवर अगर सही हुआ तो और नहीं डालेंगे और अगर फ्लेवर सही ना हुआ तो हम थोड़ी चपनी इसके अंदर और डाल देने वाले हैं और यहाँ चपनी के अंदर भी काफी मिटा से अच्छे से मैश करेंगे टाकि अच्छे से भाइंडिंग हो जाएं इन ड्राइफ़ रुट के अंदर और खोया भी हमारा यह जो मीटा वाला खोया है इसके अंदर से भी बाइंडिंग होने वाली है हमारे इस मिच्चर के अंदर और इस चटनी से भी बाइंडिंग होने वाली है हातों से अच्छे से हमें इसे मिक्स करना चाहिए और अब हम धीरे-धीरे करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे बहुत ही आसान होती है यह मिठाई बनाना और जब भी अगर आपके कल भी मेहमान आने वाले हो तो आप यहां आज भी मिठाई बना कर रख सकते है क्योंकि यह मिठाई आल्रेडी फ्रीज के अंदर ही रखी जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और बिल्कुल नहीं होती है सभी इसे नहीं बना पाते है क्योंकि यह मिठाई के जो पान लिये हैं हमने यह हर जगा एवेलेबल नहीं होते है थोड़ा टेस्ट करकर देखा है हमने चटनी थोड़ी कम लग रही है तो हमने थोड़ी चटनी इसके अंदर ओर डाल दी है ताकि पान का बिल्कुल बहतर स्वाद आना चाहिए इसके अंदर खाना खाने के बाद जब हम एक पीस मिटाई का खाते है तो बहुत ही लाजवाब टेस्ट आता है इसका और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे बाइंडिंग काफी अच्छे होनी चाहिए बाइंडिंग बिल्कुल खिली-खिली नहीं होनी चाहिए जैसे पूड़ी का आटा होता है उस तरह की बाइंडिंग होनी चाहिए इस मिठाई के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे काफी चिपचिपा ऐसा बैंडिंग हो चुकी है हमारे तो इसके लिए हम हातों को अच्छे से साफ कर लेने वाले हैं हातों को अच्छे से साफ कर लेंगे हम और फिर और अब ये पान गिलोरी के पान ले लेंगे हम यहां आसानी से सभी शौपन नहीं मिलते हैं जा कैटरस लोग मिठाईों का सामान खरीते हैं वहीं यहां पान एवेलेबल हो सकते हैं और बिल्कुल आगरे का पेठा जिस तरह से बनाय जाता है उसी तरह से यहां पान भी बनाय जाते हैं बिल्कुल त्रिकोना त्रिकोना किये हुए होते हैं आपको अगर इनमे ग्रीन कलर डालना हो तो थोड़ा सा चाशनी के अंदर ग्रीन कलर डाल कर इन्हें रात भर प्रोसेस होने के लिए छोड़ सकते हैं ताकि उपर से ग्रीन कलर आ सके फूड कलर खाना सेहत के लिए ज्यादा अच्छा नहीं होता है इसके मैंने इसके अंदर ग्रीन कलर नहीं डाला है और अब हम इन पान की मिठाई बनाने वाले हैं इन पान को आप फ्रीज के अंदर भी स्टोर करकर रख सकते हैं तो चलिए अब हम इनकी मिठाई बनाएंगे और इन्हें साइड में रख देंगे हम पान को अब हम इस बैटर के अंदर थोड़ा गुलकन भी मिक्स कर लेवाने हैं पहले मैं भूल गई थी गुलकन मिक्स करना गुलकन के अंदर भी काफी मिठास होती है इसके लिए हमें और कोई शक्क डालने की इसके अंदर आउशकता नहीं होती है चटनी से और गुलकन से ही यहां और जो मिठा वाला मा आवा लिया है हमने उससे काफी मीठी हो जाने वाली है यह मिठाई और क्योंकि उपर वाले पान के अंदर भी चाशनी डाली हुई है तो उपर से भी कोई मीठा डालने क्या हो शकता नहीं होती है हमें और अब हम गुलकन को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसकी छो हम सर्व करें तब भी आप अगर नीचे बरफ के क्यूब रख दे और उपर अगर प्लेट के अंदर यह मिठाई रखे तो इसका स्वाद और भी जादा बढ़ जाता है क्योंकि पान हेवी खाना खाने के बाद सभी को ऐसा पान खाने का बहुत ही जादा आनन्द आता है इस भी मिठास होती है गुलकन के अंदर और चाशनी के अंदर और अब हम एक प्लेट के अंदर इस तरह से फॉइल लगा लेंगे ताकि जो यह चाशनी है हमारी प्लेट के अंदर इदर उदर ना जाए इस फॉइल के ऊपर ही रहे अगर फॉइल हम नहीं लगाएंगे तो मिटाई रखेंगे और फॉयल के उपर जब चाशनी आती है तो वहां सूकती भी नहीं है हम दो दिन तक भी यहां प्लेट फ्रिच के अंदर इसी तरह से रख सकते हैं और अब हम इसके उपर मिटाई तयार करकर रखने वाले हैं ना कोई गयाज जलाने की जंजट है ना कोई ओइल है इसके अंदर ना कोई घी है इसके अंदर और बहुत ही अच्छे से जटपट बन जाती है यह मिटाई और बिल्कुल न्यू टाइप की मिटाई हो जाती है कुछ अगर नई मिटाई बनाना चाहते है यह तो बहुत ही बेटर आप्शन है यह और अब आम इस तरह से चोटी चोटी गोली को बना कर इसकी त्रिकोनी त्रिकोनी लोई सी बना लेंगे ड्राइफ रूट भी आप इसके अंदर आकरोड डाल सकते है खजूर डाल सकते है आप इसके अंदर जरदारू डाल सकते है आप आपके पसंद से डाल सकते हैं सिर्फ ध्यान रहे खारे पिस्ता हमें नहीं लेने हैं थोड़े थोड़े से मोटे भी ड्राइफरूट डाले हमने इसके अंदर ताकि थोड़ा हम जब चबाई इने तो थोड़ा सा पान वाला फ्लेवर आ जाए क्योंकि हमने सुपारी नहीं डाले इसके अंदर सुपारी खाना सभी लोग पसंद भी नहीं करते है इसके लिए बहुत ज़ादा मोटे भी ड्राइफरूट ना डाले आप इसके अंदर और ध्यान रहे भूने हुए ड्राइफरूट भी ना डाले क्योंकि भुने हुए ड्राइफ रूट का अलग ही अपना एक स्वाध होता है हाथ अगर चिपचिपे हो जाए तो इन्हें फिर से साफ कर लीजिए और थोड़ा सा अगर हम पानी लेकर इन्हें बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से बन जाएंगे यह जो मिक्चर बनाया है हमने इससे काफी जादा मिठाई बनने वाली है क्योंकि यहां जो मिठाई है आप खाना खाने के बाद एक ही पीस खा सकेंगे या फिर जादा से जादा दो पीस खा सकेंगे तो इसके लिए यहां मिठाई बहुत जादा बनकर तयार होने वाली है बहुत जादा समय के बाद मैं आपके लिए यहां वीडियो लेकर आई हूँ काफी बीजी शेडूल चल रहा था मेरे बेटे की शादी थी और बहुत जादा लंबे समय तक बहुत ही काम चल रहे थे मैंने मेरे बेटी की शादी की एंगेजमेंट के भी लाइव वीडियो शर्मा जी की रसुई पर डाले हैं आप वह भी जरूर देखे और अब हम इस तरह से सभी लोईया बना कर तैयार कर लेंगे ध्यान रहे हातों को गी बिल्कुल भी ना लगा है वरना मिठाई के अंदर गी का फ्लेवर आ सकता है जो कि अच्छा नहीं लगने वाला है हातों को हलका सा गीला करके हाम फिर से यहां सभी लोईया बना लेने वाले है खाने में बहुत ही टेस्टी ला जवाब होती है जब से मैंने यूटूब चैनल शुरू किया है तब से इतना गया बिल्कुल भी नहीं हुआ है वीडियो डालने के लिए फर्ट समय ऐसा हुआ है जो मैंने एक मेने से आपके लिए कोई वीडियो लेकर नहीं आई हूँ कोशिस करूँगी मैं हमेशा इसी तरह से बिल्कुल फटाफट वीडियो लेकर आने की सभी लोईया हमने बना लिए काफी मात्रा में मिठाई बन चुकी है हमारी लगबग हन्रेट पीस बन चुकी है और अब हम ये जो पान है नीचे काफी चाशनी चली गई है इनकी तो अब हम इने थोड़ा इस थाल के अंदर निकाल लेंगे चाशनी पूरी नीचे चली गई है तो इसके लिए उपर वाले पान में काफी मिठाई कम हो गई है तो हम नीचे से पान ले लेंगे ताकि मिठास भी बिलकुल परफेक्ट रहे इन चोटी-चोटी बातों का जब हम वेंजन बनाते समय ध्यान रखेंगे तो हमारा वेंजन बिलकुल परफेक्ट ही बनने वाला है बात बलाई छोटी हो पर काफी महत्वपूर्ण होती है क्योंक हम इस तरह से एक प्लेट के अंदर एक पान रखेंगे और फिर लोग हमने शरीफ इसे लॉक करने के लिए ही लिया है और अब हम इसके अंदर एक लोई रखेंगे और बिल्कुल जट पड बन जाएंगे ये पान और थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे हम इने बस एक पोर्शन फ खराब नहीं होना चाहिए देखिए आप कितनी बैतर बनकर तयार हो गई है और बिल्कुल पान जैसी लग रही है ये मिठाई है और अगर हम ग्रीन कलर डाल देते फिर तो कोई पैचान भी नहीं पाता कि ये पान है या मिठाई है पर मैंने फूड कलर का बिल्कुल भी इस्त करना चाहिए और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को प्रेस करें ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे बहुत जटपट बन जाती है ये मिठाई और अगर आप मेरे चै हैता हो तो और भी बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है हमारा काम और ना कोई गयाज जलाना है ना कोई ओईल डाला है हमने इसके अंदर और अब हम इस तरह से हैं सभी मिठाईया बना कर तैयार कर लेंगे और अगर हमारी लोई बच जाती है तो हम इने फ्रिज के अंदर र लाइकान को प्रेस करें ताकि आने वाले हर वीडियो की नुख्राइब